रेत के टीलों से निपटने में प्रशासन गैर जिम्मेदाराना व्यवहार करता दिख रहा है। अगर रेत के टीलों पर किसी नियम का पालन नहीं किया जा रहा है तो अधिकारी मूकदर्शक बने रहेंगे तो इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। सांसद सुनील मेंढे ने जिला कलेक्टर की समीक्षा बैठक में प्रशासन को चेतावनी दी कि अधिकारियों की लापरवाही के कारण मैच हारने पर मामले की गंभीरता से लेना होगा। गोंदिया जिले में विभिन्न कार्यों की समीक्षा के लिए सांसद सुनील मेंढे ने जिला कलेक्टर की उपस्थिति में गोंदिया कलेक्ट्रेट में बैठक की। इस अवसर पर विधायक विजय रहांगडाले, कलेक्टर नयना गुंडे, पुलिस अधीक्षक विश्व पानसरे, अपर कलेक्टर राजेश खवले, अध्यक्ष संजय कटारे, महासचिव संजय कुलकर्णी, भाजपा युवा मोर्चा के जिला अध्यक्ष ओम कटारे, ओबीसी अध्यक्ष गजेंद्र फुंडे आदि मौजूद थे। बैठक में कई मुद्दों पर चर्चा के बाद अवैध रेत खनन को लेकर सवाल उठाए गए। सांसदों ने कहा कि तिरोड़ा तहसील के घाट कुरोदा और बोंडरानी घाटों का निरीक्षण करने के बाद एक अलग वास्तविकता सामने आई है। न रेत निकालने का कोई सीमांकन है, न ही रजिस्ट्रेशन बुक और न ही सीसीटीवी कैमरे। उन्होंने कहा कि यह आश्चर्य की बात है कि समय सीमा के बाद भी घाटों से रेत निकाली जा रही है और यह गंभीर चिंता का विषय है। प्रशासन अवैध बालू और टिप्परों के खिलाफ नहीं बल्कि घरेलू कामों के लिए आने वालों के खिलाफ कार्रवाई करता है। इस आधार पर रेत परिवहन से दो मजदूरों की मौत हो गई। सांसद सुनील मेंढे ने कहा कि अवैध रेत खनन पर प्रशासन की नजर होती तो शायद समय नहीं आता और इस तरह के यातायात पर तत्काल रोक लगनी चाहिए। BCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।